पृथ्वी से परे कहीं और भी जीवन है यह सवाल विज्ञान के समूचे इतिहास का सबसे सम्मोहक सवाल है। इस विषय पर कई परिकल्पनाएं आ चुकी हैं, अनेक फिल्में बनी हैं और खरबों रुपए खर्च हो रहे हैं, लेकिन हम अभी तक पक्का जवाब नहीं जानते। किसी अन्य ग्रह पर जीवन की खोज अब तक की सबसे बड़ी खबर होगी। एलियंस से कांटेक्ट करने की कई कोशिशें चल रही हैं, इसलिए धरती के बाहर जीवन मिलने की संभावनाएं। हमारा सूर्य अरबों तारों के बीच महज एक तारा ही है और हमारे सोलर सिस्टम के परे भी अंतरिक्ष का विस्तार इतना व्यापक है कि हमारी कल्पना से भी परे है। पिछले पांच-दस सालों के भीतर ही अंतरिक्ष विज्ञानियों ने कई ऐसे तारे खोज निकाले हैं जिनकी परिक्रमा करने वाले ग्रह भी हैं। यहाँ करोड़ों अन्य सौरमंडल हैं और निश्चित है कि ग्रहों की इस विशाल संख्या में ढेर सारे ग्रह हमारी पृथ्वी की तरह होंगे ही, इसलिए पृथ्वी से परे जीवन होने की संभावनाएं बरकरार हैं। सवाल यही है कि क्या दूसरे सूर्यों का चक्कर लगा थी इन पृथ्वियों में जीवन का कोई रोचक और रोमांचक रूप भी? क्या मंगल ग्रह पर कोई alien नजर आया था? अमेरिका का रोबोटिक यान क्यूरियोसिटी 2012 में ही मंगल पर उतर चुका है। इसने वहां की जो तस्वीरें भेजी थीं, उनमें एक इंसान की तरह की आकृति भी नजर आ रही थी। हालांकि जांच के बाद इसे चट्टान कहा गया। मंगल को पृथ्वी का जुड़वां ग्रह कहा जाता है। माना जाता है कि सोलर सिस्टम में धरती के अलावा मंगल पर जीवन मिलने की सबसे ज्यादा संभावना है। हालांकि वैज्ञानिक मानते हैं कि मंगल पर अगर जीवन होगा भी उसके इंसान के बजाय माइक्रोब्स सूक्ष्म जीव के रूप में होने की ज्यादा संभावनाएं हैं। दशक भर पहले अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी nasa ने मंगल ग्रह से आए एक उल्का पिंड पर सूक्ष्म जीवों का जीवाश्म मिलने की घोषणा की थी। यह दावा तत्कालीन राष्ट्रपति बिल क्लिंटन की मौजूदगी में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े जोर शोर से किया गया था, लेकिन यह दावा बाद में फुस साबित हुआ और nasa अभी तक खोज कर रहा है। जुपिटर के चंद्रमा पर समुद्र में हो सकता है जीवन। धरती से भेजे गए रोबोट बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं यूरोपा और कैलिस्टो के बर्फ से ढके समुद्र की।
छानबीन भी करेंगे। मंगल के बाद वैज्ञानिकों की बड़ी उम्मीद यूरोपा है। यह सौरमंडल के सबसे बड़े ग्रह बृहस्पति का चक्कर लगाने वाला उपग्रह है। इसका रंग सफेद है और यह रहस्यमय दरारों से भरा हुआ है। गैलीलियो नामक खोजी यान ने दिखाया है कि यूरोपा की सतह बर्फ की तरह के पदार्थ से ढकी हुई है। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि बृहस्पति के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से इस बर्फ के नीचे गुनगुने पानी का समुद्र होगा। उम्मीद है कि इस पानी में जीवन की उत्पत्ति हुई होगी। हो सकता है कि aliens हमारे टीवी सीरियल देखते हों। अभी जीवन की खोज की सारी कोशिशें हमारे सौर मंडल के ग्रहों तक ही सीमित हैं। दूसरे सौरमंडलों तक पहुंच पाने की कल्पना करना भी अभी बेमानी होगा। इसकी तुलना में उन तक रेडियो सिग्नल पहुंचाना कहीं आसान है। शायद इसी तरीके से aliens भी सबसे पहले अपनी मौजूदगी का एहसास कराएंगे। यदि हमें कोई सिग्नल मिलता है तो उसके स्रोत की दूरी का अनुमान लगाकर जवाब भेजा जा सकता है। यदि aliens के पास बड़े बड़े एंटेना होंगे और वे धरती के सम्मिलित टीवी प्रसारणों को रिसीव करके डिकोड भी कर पा रहे होंगे तो वे अभी तक हमारे बारे में काफी कुछ जान चुके होंगे। दूसरे ग्रहों से आने वाले सिग्नलों को कैच करने के लिए अमेरिका के कैलिफोर्निया में सिलिकॉन वैली के अरबपतियों के सहयोग से बहुत बड़ा और पावरफुल एंटीना लगाया गया है। हालांकि अब तक कोई ऐसा सिग्नल नहीं मिला है जिससे किसी और ग्रह पर जीवन होने की पक्की उम्मीद जगती हो।
If you like the video please subscribe my channel.